हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू मैं चैनल में नम अर्चना है आज मैं दो सिंपल एंड घड़ेली चीजों से बढ़ने वाले आइसक्रीम की रैस्पी लाई हूं तो चली देखतें इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीजों की आवशकता हैं सबसे पहले बेल की आइसक्रीम सबसे बनाते हैं उनसे भी आप खड़िद सकते हैं को जो पार सर्वात तीयार करना आः हमें इसके बाद हम इसे जमने के लिए तो अब हमें क्या करना है इसके अन्धर से साड़े पल्प निकाल लेना का इसमें पल्प के साथ बहुत सारे बीज भी होता है और बीज के अंदर में बीज के एय।्यूस बड़ा होता या सबसे हल्दी होता है इसे फेगने की कोशिश ना करें आपको सिर्फ इसका बीज निकाल देना है तो बीज निकालने का भी एक तरकीव होता है तो सबसे पहले आप देखिए कि हमें इसका पल्प निकाल लेना है तो हम एक स्मूल लेंगे और इसके अंदर जो भी पल्प है इसे हम रिमूब कर लेंगे इसके अंदर के साड़े पल्प निकाल लेंगे साड़े पल्प निकालने के बाद हमें इसके अंदर से बीज निकालना है तो हम इस तरह से एक एक बीज का दाना निकाल सकते हैं या फिर थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे मैंश करना शुरू करेंगे तो आप देख सकते हैं जैसे बीज हाथ में आ गया है तो हम इसके साथ जो जूस लगा है उसे हम नहीं फेकेंगे थुरा सा पानी डालेंगे ताकि जूस इसी के अंदर रहें और बीज को रिमूब कर देंगे तो आप देख सकते हैं कि मैंने सारे रेशा और सारे बीज निकाल कर रिमूब कर दिया है और देख सकते हैं कि बेल कितना अच्छा है इसको पीस दे समय सबसे पहले जार में चीनी डालेंगे तो इसमें मैं 6-7 चमच करिब चीनी डाल रही हूँ चिनी डाल कर पहले हम इसे पीस लेंगे इसके बाद जैसे यह पीस कर तैयार हो जाता है तो अब हम इसके अंदर पल्प भी डाल देंगे तो पल्प डाल कर भी थोड़े दिर इसे चलाएंगे तो यह देखेंगे कि बहुती स्मूद पेश्ट बन जाता है पल्प डालकर अच्छी तरह से ग्राइंड करेंगे और आप देख सकते हैं यह बहुत गार्षा हो चुका है इसमें हमें पानी भी डालने कावश चकता है तो चार-पांच ग्लास पानी हम इसमें और एड करेंगे ताकि यह अच्छी तरह से मिक्स हो सके लगबग 30 सेकंड चल जो भी इसके अंदर पल्प है यह जूस है वो सभी इस बरतन में जाएगा और जो रेशा होगा यह सीवा में रह जाएगा तो रेशा को हम हटा देंगे और इसके जूस को इस्तिमाल करेंगे साड़ा जूस च्छन चुका है देख सकते हैं कितना सुन्दर लग रहे हैं देखने से ही मन खुश हो जाता है और इसे देखकर ही कूल्लेस फिल होती है तो यह जूस बनकर तयार हो चुकी है तो बेल के शर्वत बनाने के बाद हम इसे आईस क्रीम में कनवर्ट करेंगे बचे हुए को जूस के तरह इस्तिमाल करोंगी तो आप देख सकते हैं कि मैंने इसमें थोड़ा से निकाल लिया है और इसे जमाने के लिए हमें आईस क्रीम मोल्ड चाहिए तो मैंने एक आईस क्रीम मोल्ड ले लिया है और इस मोल्ड में इस तयार जूस को भर देंगे भर वी चोटे-चोटे बरतन में आप इसे भर सकते हैं और इसके उपर एक आईस्क्रीम स्टिक्स लगा देंगे तो यह आपका आईस्क्रीम बनकर तयार हो जाएगा तो मैंने इस मोल्ड में डाल दिया है और इसके बाद हम इसके उपर अल्मुनियों फोयल लगाएंगे अल्मुनियों फोयल लगाने के बाद हलका सा हम इसमें कट लगाएंगे ताकि एक-एक स्टिक्स सभी होल में हम डाल सके तो आप देख सकते हैं कि मैंने सभी होल में एक-एक स्टिक्स डाल दिया है और अब हम इसे जमने के लिए फ्रीजर में रखेंगे जमने के लिए आपको 6-7 घंटे के लिए छोड़ देना है और इसके बाद आप एक बार चेक कर सकते हैं अगर यह जम कर तेयार हो चुका है तो आप इसे इंटेक कर सकते हैं जमते हुए 6-7 घंटे हो चुका है और मैंने इसे चेक कर लिया है या जम चुका है तो अब हमें इसे demold करना है तो demold करने के लिए हम एक बड़े बरतर में 1.5 लीटर पानी लेंगे और इस पानी में हम ice mold को रखेंगे तो ice cream mold को पानी में रखेंगे और लगवक 30 second इसमें रहने देंगे पानी में 30 second रखने के बाद इसे हम shake करके देखेंगे इसमें फ्लेवर के लिए मैंने कुछ भी नहीं डाला हुआ है simple natural flavor में तयार किया है और हाँ अगर आप कोई flavor चाहते हैं तो add कर सकते हैं जैसे की rose essence, kevra essence या दूसरा कोई essence भी add कर सकते हैं जिससे इसका flavor बढ़ सकता है बट natural flavor भी बहुत ही अच्छा लग रहा है तो मैं तो यहीं बोलूगी कि आप एक बाद natural ट्राइ करके देख लीजे अगर पसंद ना आए तो आप flavor भी add कर सकते हैं तो हमारे बेल की ice cream तयार हो चुकी है तो हैना simple and asan तो इसी तरह से बेल की ice cream आप अपने घर पर तयार कीजिए और अगर recipe पसंद आए तो recipe को एक like चैनल को subscribe जरूर करें friends and family में वीडियो को share भी करें अब हम चलते अपने next recipe यारनी curd ice cream curd ice cream को भी हम बहुत ही symbol तरीका से तयार करेंगे इसके लिए हमें कर्ड चाहिए कर्ड आप बाजार से भी मंगा सकते हैं और अपने घर में भी जमा सकते हैं तो मैंने इसे अपने घर में जमा लिया है तो आप देख सकते हैं कि मैंने लगभग 400 ml milk को जमने के लिए रख दिया था और इस हिसाब से मैंने लगभग 1500 g चीनी ले लिया है और रोज एसेंस ले लिया है तो सबसे पहले हमें जितना आइस क्रीम बनाना है लगभग मैं 8-10 आइस क्रीम बना रही हूँ तो इसके लिए मैं इसका आधा दही इस्तेमाल करूगी तो मैं इसमें आधा दही निगाल लेती हूँ और इसके बाद इसमें चीनी भी डाल देंगे और इसके बाद हम इसे ग्राइंडर में शेक करेंगे आइस क्रीम जब तयार करते हैं तो इसके मिठास का पूरा धियान रखे क्योंकि जब यह ice बन जाता है तो इसकी मीठास कम हो जाती है तो शुरुआत में आपको जैदा मीठा रखना है यानि कि थोड़ा तेज मीठा रखना है ताकि जमने के बाद जब इसका मीठास कम होगा तो यह normal हो जाए यानि कि जैसा ice cream ice lolly pop होना चाहिए उसी flavor में यह तयार ह हो जाए तो सब कुछ डालने के बाद हमें इसे शेक करना है और से करने के लिए हमें ज्यादा टा maior नहीं चाहिए लगभग एक मिनट के अंदर में आपको इसे शेक कर लेना है ज्यादा शेक करेंगे तो इसकी क्रीम कराएगा तो हमें बहुत ज्यादा शेक सेख कर लेंगे कप ले लेंगे उसमें भी जमा सकते हैं मेरे पास आइस्क्रीम मोल्ड है तो मैं इसी का इस्तिमाल कर रही हूँ इसमें इसका शेव बहुत ही अच्छा बनता है तो इसमें हम लसी डाल देंगे और इसके ऊपर से हम अलमुनियम फै लगाएंगे इसके ऊपर हम करेंगे जमते हुए 5-6 घंटे हो चुका है मैं इसे चक कर चुकी हूं तो आप देख सकते हैं कि यह जम चुका है तो अब हमें इसे भी एक बरतन में एक डे लीटर पानी लेना है और इसमें इस मोल्ड को रखना है लगभग 20 सकेंड रखेंगे तो इसी में यह नीचे से हलका सब भी घल जाएगा तो हम इसे निकाल लेंगे 20-25 सकेंड के बाद ही आप देख सकते हैं इसे हम हलका सशेक करेंगे और इसी से पता चल जाएगा हलका सशेक हो रहा है तो हम इसे निकाल लेंगे तो एक एक पीस निकाल कर ट्रे में रखते जाएंगे और आप देख सकते हैं लग रहे नहीं है, बिल्कुल बाजार जैसा आइसक्रीम, खाने में भी इतना स्वाधिस्ट बहुत ही अच्छा, मुझे बहुत पसंद है, कर्ड आइसक्रीम, बेल आइसक्रीम दोनों ही मुझे बहुत पसंद है क्योंकि यह दोनों नैच्रल चीजों से बना हुआ है और फ्लेवर भी इसका अमेजिंग तो इसे भी आप अपने घर पर ट्राइ कीजिए और अगर रैस्पी पसंद आए तो रैस्पी को एक लाइक दीजिए अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर रैस्पी बहुत पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स एन फैमिली में भी शेयर करें फिर मिलती हूँ एक नई रैस्पी के साथ तब तक के लिए बावाई